अस्सलामुअलैकुम guys, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है long division with 2-Digit divisor. So video start करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज़। यहाँ पे हमें 47,320 को डिवाइड करना है 35 से। सो हमेशा गाइज़ जो बड़ी वैल्यू होती है हम वो अंदर लिख रहे होते हैं डिवाइड फॉर्म में और छोटी वैल्यू को हम हमेशा बाहर लिख रहे होते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ लिख लिया है। अब गाइज़ हम इनको डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। हमें 35 का टेबल इतना पढ़ना है कि या तो 47 आ जाए या 47 से कम की कोई वैल्यू आ जाए, ज़्यादा की वैल्यू हमें नहीं चाहिए। सो सबसे पहले मैं यहाँ 35 का टेबल लिख लेती हूँ ताकि हम इसको ईज़िली सॉल्व कर सकें। 35 मल्टीप्लाई 1 is equal to 35, 35 to ज़ा 70, 35 थ्री ज़ा 105, 35 फोर ज़ा 140 एंड 35 फाइव ज़ा 175। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिख लिया है 35 का टेबल। अब हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं गाइज़। अगर हमें 47 या उससे कम की वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ देखें तो यहाँ पे 47 से ज़्यादा आ रही है। अगर 35 का टेबल मैं 2 टाइम पढ़ती हूँ तो 70 आ रहा है, जबकि मुझे 47 चाहिए तो मैं फ़र्स्ट वैल्यू को ही लूँगी, 35 वन ज़ा 35। सो मैंने यहाँ 35 वन ज़ा 35 लिख लिया है। अब मैं इसको माइनस कर लूँगी। 7 में से हमने 5 माइनस करे तो हमारे पास 2 रिमेनिंग बचे। देन 4 में से 3 हमने माइनस करे तो हमारे पास 1 रिमेनिंग बचा। उसके बाद गाइस क्योंकि 35 के टेबल में 12 नहीं आता, हम यहाँ एक नंबर जो है वो यहाँ हम बोरो कर लेंगे, हम यहाँ लिख देते हैं। 3 को मैंने यहाँ लिख दिया। अब मुझे 35 का टेबल इतना पढ़ना है कि या तो 123 आ जाए या 123 से कम की वैल्यू आए। सो अगर मैं यहाँ देखूँ टेबल में, सो अगर मैं 35 का टेबल 3 टाइम पढ़ती हूँ सो 105 आ रहा है जो कि 123 के अंदर ही कवर हो जाता है। और अगर मैं 35 का टेबल 4 टाइम पढ़ती हूँ सो 140 आ रहा है जो कि ज़्यादा है, मुझे 123 या उससे कम की वैल्यू चाहिए। तो मैं 35 थ्री ज़ा 105 यहाँ लिख लूँगी जो कि मैंने लिख लिया है। उसके बाद गाइज हम इसको भी माइनस कर देंगे। 3 में से क्योंकि 5 माइनस नहीं हो सकते सो मैं 1 बराबर वाले से बोरो कर लूँगी। जब मैंने 2 में से एक 1 यहाँ पर दे दिया तो मेरे पास यहाँ 1 रिमेनिंग बचा। देन गाइज 13 में से जब हमने 5 माइनस करे तो हमारे पास 8 रिमेनिंग बचे। इसी तरीके से 1 में से हमने 0 जब माइनस करा तो हमारे पास 1 ही आ गया और 1 में से 1 गया 0 बचा। हम इसको ना भी लिखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद गाइस 35 के टेबल में 18 नहीं आता सो हम यहाँ पर इस वाले 2 को इधर बोरो कर लेंगे जैसा कि मैंने यहाँ लिख दिया है।
अब गाइस थर्टी फाइव का टेबल इतना हमें पढ़ना है कि या तो वन एटी टू आ जाए या वन एटी टू से कम की कोई वैल्यू आ जाए। सो अब अगर हम देखें तो थर्टी फाइव फाइव ज़ा वन सेवेंटी फाइव आ रहा है। सो मैं यहाँ पर थर्टी फाइव फाइव ज़ा वन सेवेंटी फाइव की वैल्यू ले लूँगी क्योंकि ये वन एटी टू के अंदर ही आ रही है। उसके बाद इसको हम माइनस कर लेंगे क्योंकि टू में से फाइव माइनस नहीं हो सकता। सो मैं एट से एक कैरी बोरो कर लूँगी और यहाँ पे सेवन हमारे पास रिमेनिंग बच जाएंगे। ट्वेल्व में से फाइव हमने माइनस करे सो हमारे पास सेवन रिमेनिंग बचे। सेवन में से सेवन गए, हमारे पास कुछ नहीं बचा। इसी तरीके से वन में से वन गए तो ज़ीरो हमारे पास आ गया। अब ये सेवन हमारे पास रिमेनिंग बचा है और लास्ट की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो बचती है जो कि हमने लिखनी है। सो मैंने इस ज़ीरो को यहाँ पर लिख लिया है। अब गाइस थर्टी फाइव का टेबल अगर हम टू टाइम पढ़ें तो हमारे पास सेवेंटी आ रहा है और मुझे सेवेंटी ही चाहिए। तो मैं यहाँ पर टेबल पढ़ लेती हूँ, थर्टी फाइव टू ज़ा सेवेंटी। और इस तरीके से यहाँ पे हमारा ये Long Division मेथड कंप्लीट हो गया है और हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो है थर्टीन फिफ्टी टू। सो गाइज़ ये हमारा आंसर है, ये हमारा आंसर है। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।